चलिए बच्चों आगे चलोगें नेक्स्ट टोपिक इस स्क्रूगेज स्क्रूगेज भी कह सकते हूं and it is also known as micrometer इसके सवाल बटा जेए मेन के अंदर भी आ सकते हैं और फ्कूर्स एडवांस के अंदर भी आ सकते हैं जेए मेन के जो सवाल लोंगे वो exactly बटा formula based होंगे लेकिन जो भी आईटी एडवांस के सवाल होंगे उसके लिए आपको इसके पूरी डिटेल या फिर इसके सारे के सारे concepts को basic से समझ में आना जरूरी है क्योंकि जब भी आईटी एडवांस का सवाल पूछते हैं मैं इस बात को notice किया है कि जो normal screw की जोता है उसको अलकाफल का modify करके वह सवाल पूछते हैं और इसको सिर्फ और सिर्फ वही बच्चा कर पाता जो formula पर विश्वास कम रखे और concepts पर और basics पर विश्वास तोड़ा सा जाता रखे हम दोनों बातें देखेंगे कि अगर J-E mean के सवाल आते तो किस-किस तरगे formula अब देके बेल होंगे और of course हम सारी-सारी theory तो basic से देखेंगे तो हमें इस बात का कोई खास परक नहीं पढ़ता यह सवाल mean का है या advance का है हम भले आकरवी formula आते लें लेकिन हम सारा का सारा जो काम बिल्कुल basic से ही करेंगे सबसे पहले मैं आपको दिखा भी दूँगा लेकिन मैंने एक बार एक बड़ा फोटो लगा रखें जो simple screw gauge अच्छा हम एक बात बूलना भूल गया कि screw gauge काम किसलिए आता है यह काम आता है बहुत छोटी thickness को बहुत छोटे diameter को या radius को measure करने के लिए हलाके हम scale भी यूज़ करते हैं लगिन scale का एक least count होता है एक millimeter एक millimeter से छोटी length जो है वो हमारी meter scale डंग से measure नहीं कर सकती अगर उससे छोटी length आपको और accurately measure करनी है तो आपको बड़ा कुछ instruments सी ही है जैसे vernier caliper हो गया, screw gauge हो गया, screw gauge is even more accurate as compared to screw gauge screw gauge is more accurate as compared to vernier caliper और इसका least count और छोटा होता है और और जादा accurately measure कर सकता है तो दो चर बड़ा बात है, सुनिए इस बात को सबसे पहली बात जो हमारे पास simple meter scale होती है you know it very well कि इसका जो least count है जिस value तक ये बड़े आराम से ढंग से measure कर सकती है that is one millimeter that is one millimeter अगर एक millimeter से छोटी और length आपको measure करनी है तो या तो आप vernier के लिए पर use कीजे या screw gauge उस कीजे तो हम इससे भी कम least count इससे भी छोटी thickness को और जादा accurately measure करने के लिए use करते है vernier के लिए पर या फर screw gauge so we use screw gauge to measure diameter या विड़ा अब diameter measure कर लिया तो radius measure करना area measure करना परिमेटर मेचर करना हो तो सब होई कि इसके साथ साथ ही to measure diameter, radius, thickness और इवन लेंथ more accurately more accurately when I say more accurately I mean that कि screw gauge को जो least count है वो एक मिलिमेटर से भी छोटा होगा और काफी छोटा होगा मैं कह सकता हूं कि हमारा जो screw gauge है बिड़ा has least count has least count of course less than 1 mm 1 mm तुमारा जो simple meter scale away measure कर लेता है उससे दादा accurate लेगर measure करना है तो ऐसा instrument जो ही है जिसका least count 1 mm से कम हो in general in general हमेशन नहीं बिड़ा in general हम जो screw gauge यूज करते हैं उसका least count 1 by 100 mm होता है मैं फिर से इस बात को लिख दू बिड़ा in general बिड़ा in general मतलब अकसर मान सकते हो कि लग बगलब नाइंटी परसेंट केसे में और नाइंटी परसेंट सवालों के अंदर हमारा जो screw gauge होगा हमारा जो screw gauge होगा हैस लीस्ट काउंट 1 by 100 mm या फिर 0.01 mm या फिर बड़ा 0.01 इन जनरल हाना हाला कि हम इस तरह के screw gauge भी देखेंगे जिनका least count बड़ा 1 by 50 हो या 1 by 60 हो या 1 by 70 हो ऐसे भी हो देखते हैं ऐसा कोई मैं यह भी आ रहा होगा कि सर इसका नाम screw gauge क्यों पड़ा इसका नाम screw gauge इसलिए पड़ा क्योंकि it is based on the concept of screw वही बड़ा simple screw जो बड़ा of course है ना हम जानते हैं कि बड़ा अक्सर अब्जेट्स को ऐसे जोडने के काम आता है उस screw में क्या concept होता है कि अगर हम उस screw को ऐसे ऐसे घुमाते हैं तो वह लगाता है तो screw वह ऐसे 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 लगाता आगे जाता है और बराबर angle घुमाना पर बराबर length आगे जाता इस तरह से मैं फिर से इस तरह से दिखा है तो कि पिर से उलटा गुमाँगे तो बैडा जैसे इसा घुमाँगे वैसे आपका पीछा एक भी नोट वेरी तो जो कॉंसेप्ट आपके स्क्रू का था एग्जेक्टली उसी कॉंसेप्ट पर बेस्ट अमारा स्क्रू गेज है दिखने में बड़ा जो स्क्रू गेज होगा इसमें ये दो एंड्स है जिसमें से ये वाला जो एंड है बड़ा आपका फिक्स है जो फिक्स एंड है बड़ा उसकों स्टड भी कह सकते हैं और एक नाम और भी है इसका इसका इनबल इसके अलबा ये जो section है ये मुवबल है ये वाला section है ये वाला section है ये आपका movable है और जो movable section है इसका आप screw भी कह सकते हो इसका नाम बिढ़ा screw भी रख सकते हो इसका नाम बिढ़ा screw भी रख सकते हो screw के अलाबा एक नाम बिढ़ा और इसका बहुती used है, that is spindle it is also known as spindle screw बोल दीजे या spindle बोल दीजे, एक ही बात है screw तो इसलिए बोलते थे क्योंकि हना, यहाँ पर actual में पहले screw लगा होता था इसे simply ऐसे screw ही लगा होता था आज की बड़ा ठीक है, screw के जिक है, simple rod type भी लगा दे जाती है, यहाँ पर पहले screw होता था, तो इसलिए उसे screw को हमने बड़ा रिप्लेस कर दिया, से simple rod से आज कल, तो इसलिए में इसको spindle भी कर दाते है, तो you can say screw as well as spindle, तेक है, अच्छा यह जो इसका part जो है यह जो इधर वाला तो इससा है, जो इससे टकराने वाला है इसको भी बड़ा कई बार stead कहाते हैं, जो पूरा portion है पूरा portion, उसको तो spindle बोल दो और इसका आगे वाला आगे वाला portion जो इस anvil से या आगे वाले stead से टकराने वाला है इसको भी आप stead कह सकते हो हाला कि हम in general इसी portion को stead या फिर anvil कहते हैं यह वाला आपका fix portion है यह आपका movable portion यहां तक ठीक है यह बड़ा आगे चली यह आपकी main scale है यह जो है, बड़ा यह आपकी main scale है इस main scale में यह जो main scale है एक बड़ा यह जो बड़ा main scale है इसको आप pitch scale में कहा सकते हो इसको आप main scale कहा दीजी यह बड़ा pitch scale कहा दीजी यहां पर एक circular scale लगे हुई है एसे, उसको रोटेट कहा सकते है यह बड़ा आपकी circular scale है तो यह वालग section है, बड़ा ही आपका circular scale है इसके बड़ा कुछ मार्किंग्स अलग से दिखा रख क्योंगे कई बड़ा वो 0 to 50 होती है कई बड़ा वो 0 to 100 होती है हम बार बार बड़ा उनको देखेंगे भी अलग-लग तरीके से तो यह आपकी जो scale है, जो circular scale है यह इसके उपर, pitch scale के उपर इस तरह से दिखा है ठीक है, आगे चलते है इस circular scale को, जो बड़ा circular scale में बना रखी है इसको कई चगे बड़ा head scale भी कह देते हैं लिखावाता कई चगे थे, जो head scale भी कह सकते हैं अच्छा, यह circular scale के साथ यह पुरा का पुरा support है इस support को बड़ा हम, thimble कहाते है इस पूरे-पूरे support को बड़ा हम क्या बोलते हैं, thimble बोलते हैं मैं एक बात और बोल दूँ इसे thimble बोलते हैं, इस कारण से कई-कई books के अंदर यह जो circular scale है, इसको थimble scale भी लिखा रहता है अब इतने साथ नाम आपको जानने ज़रूर नहीं है अपने NCRT लोड़ा सिर्फ और सरफ यह circular scale ही लिखा रहता है कई books में ऐसा लिखा रहता है, कि यह thimble है इसलिए इसको मैं थimble scale बोलना start कर दिया यहां तक सारण अगर सर्ममला समझने आगया हो मैं फिर से repeat करता हूँ, बढ़ा ही आपका stead है इसको आप Envil भी कह सकते हो यह जो portion है, बढ़ा ही movable है कैसे move करेगा, इसको हम गुमाएंगे तो बढ़ा ही आगे पीछे हो सकते है बलकुल screw की तरह है, और उसके बाद इसको हम नाम दे रहे है, screw कह सकते है या पिसको स्पिंडल कह सकते है यह अपने आपने एक U frame है, यह एक तरह से support कर रहा है इस movable और इस arrangement को support करने के लिए इसको हम frame कह सकते है कई जिक जाके इसको U frame भी बोलते है हम इसको frame भी कह सकते है U frame क्यों हम बोलते है, को कि इसका जो शेप अवकाफिया तक यह हुए तो सिर्फ उसे connect करने के लिए अपने आप में आपके पास यह arrangement है यहां तक सारी सारवात है ठीक बड़ा यह आपकी pit skill यह फिर man skill यह आपकी circular skill circular skill को आप head skill बोल दीजे thimble skill बोल दीजे एक यह बात है इसको हम घुमा सकते हैं इसे हम ratchet कहते है जैसे प्यारी बच्चे हम क्या कहते है ratchet कहते है ratchet का जो काम है वो यह बताना है कि इस arrangement के बड़ा आपका जो fixed और movable arrangement है इसके बीच में वो object हम डाल देंगे जिसके हमें length, thickness, diameter measure करनी है वो चीज ढंक से fix हो गई है pack हो गई है यह check करने के लिए हम पीछे लगाते है ratchet अब ratchet का आप जैसे गुमाऊगी तो एक कड़-कड़ की आवाद आती है जैसे वो कड़-कड़ की आवाद आए तो समझ जाना कि यह जो object बीच में थी यह बड़ा आराम से fix हो चुकी है तो ratchet का जो काम है वो सिर्फ और सिर्फ यह है कि जो भी object जिसकी thickness, diameter, radius आप लोगों को measure करना है और stud और हमारा जो जो spindle है उसके बीच में अगर उसको fix करना है तो वो fix हुआ है या नहीं हुआ है इसको check करने के लिए आपके पास यह ratchet है और ratchet में खलकी सी आवाज आती है उस आवाज आने से हम समझ जाते हैं कि यह object आपकी fix हो गई है spindle और stud के बीच में तो आप कैसे सकते हुआ कि ratchet makes sure that object has been tightly fixed between stud and spindle अभी तक हम नहीं दिखा नहीं कैसे हम इसको यूज़ करता है हम तो सिर्फ और सिर्फ और अभी तक इस पूरे के पूरे स्कूरू के अच्के स्ट्रक्चर समझ ज़रेंगे कैसा कैसा यह है अगे चलते हैं यह अगे चलते हैं मैंने बस ठीक है एक अलग तरह का डियाग्राम दिखा दिया अगे न है यह फिक्स्ट पोर्शन आपका स्टड अपका स्कूरू यह फिंडल यह आपकी यू फ्रेम दोनों को जोडने वाली यह आपकी पिट स्केल, पिट स्केल जो है, ये बड़ा अपने अपने एक linear स्केल है, जो पिट स्केल है, ये अपने आपने अपने एक linear स्केल है, ये अपने आप में थोड़ी linear है, ठीक है, और आप ऐसा क्या सकते हो, कि पिट स्केल एक तरह से हमारी main स्केल है, इस पिट स्केल के ऊपर rotate करने के लिए ये रही आपकी circular scale, circular scale मैं अलग से भी दिखा दूँगा, circular scale को support देने के लिए ये जो सारा-सार arrangement है, इसे हम थिंबल कहते हैं, थिंबल के साथ में scale लगी हुई है, इसलिए circular scale का एक नाम और रख रख है, that is, क्या नाम था थिंबल scale, चेक है, और आखिर में ये ब भुमाने पर आवाज आ गई है, इसका मतलब जो object इन दोनों की बीट में अपने फसाई है, वो बढ़िया से अराम से fix हो गई है, अगर आवाज नहीं आई है, it means that अभी तक fix नहीं हो गई है, चेक है, चलिए बच्छो, आगे चलते हैं, मैंने बड़ा जो circular scale था उसके एक भी मैंने बना दिया है, यह आपका बड़ा circular scale, यह आपका circular scale, जो circular scale था, मैं फिर से दिखा तो आपको, यह जो आपका circular scale था, यह जो इतना सा circular scale है, मैंने इसका अलग से एक picture यहाँ बना दिया, यह बड़ा आपका circular scale, इसके अंदर अक्सर हंड्रेड डिविशन होते हैं इन जनरल इसमें हंड्रेड डिविशन होते हैं जैसे बड़ा इसमें देख लो यह जिरो लिख हुआ है जीरो वन टू थी फोर फफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफ 0 के पास 100 coincide कर देंगे तो इसमें अक्सर ऐसे circular scale पर 100 divisions in general होते हैं, 50 बियो सकते हैं 100 बियो सकते हैं, even 200 बियो सकते हैं इन general क्या होंगे, 100 होंगे तो आपका तो circular scale होगा it will look like this, यह circular scale हमने किस पर mount कर रखा है हमने इसको mount कर रखा है हमारी pitch पर हमने इसको mount कर रखा है जो हमारी main scale थी उस पर हमने इसको mount कर रखा है हमने इस पर उसको चड़ा रखा है ठीक है बच्चों, यहां तक बड़ा मेरे ख्याल से मामला clear है यहां तक बड़ा मेरे ख्याल से मामला clear है जो भी object आपको measure करनी हो, जिस object की भी thickness एन्विल या स्टर्ड और दूसरा बड़ा हमारा ये वला अरेंजमेंट बड़ा इस यूर इनकी मीच में इस तरह से पसा दीजिए जैसे आप पसाओगे कुछ रीडिंग आएगी आपकी मेन स्केल पे ये अपकी मेन स्केल या फिर बड़ा पिछ स्केल और कुछ रीडिंग आएगी आपकी सर्कुलर स्केल पे कुछ reading आएगे आपकी हम दोनों reading लेंगे और of course हम दोनों reading से हम final answer निकाल लेंगे कोशिश करेंगे यह object anvil और spindle के बीच में मतलब stud और इस spindle के बीच में डंक से set हो गया या नहीं हो गया यह कौन चेक करेगा यह चेक करेगा हमारा यह ratchet तो I hope बड़ा के तक आपको सारी बात में clear हैं सारी के सारी बात में आपके दिमाग में बैठ चुकी है यहां तक ठीक यहां तक ठीक एक बात ओओ मैं इन सारे डियाग्राम में एक बात और बोलना चाहूंगा देखना देखना बड़ा यहां पर जो हमारा pitch है उसमें एक ऐसे horizontal line लगी होगी बड़ाएस ऐसे horizontal line लगी होगी जो ऐसे horizontal line लगी होगी इसे हम baseline कहेंगे क्या नाम रखेंगे बड़ाएस कपल इसका हम नाम रखेंगे baseline इस diagram में उतनी बड़िया नजर नहीं आ रही है अगले diagram में नजर आ जाएगे मैं वहाँ भी लेख दूँगा इसे हम baseline कहेंगे तो चलिए मैं अगले diagram में दिखाता हूँ अगले diagram में बड़ा मेरे क्याल से यह visible हो गया होगा यह आपकी जो pitch scale है उसमें ऐसी बड़ा एक horizontal line है यह चेक करो बड़ा यह एक horizontal line है ऐसे तो यह जो horizontal line है this horizontal line is famously known as baseline बड़ा और भी नाम है लेकिन जो most used name है वो इसका है baseline हमारे काम आएगी बड़ाई baseline से baseline से circular वाला cross section में cross section जो है उससे कौन सा कौन सी वाली बड़ा reading है वो हम idea लगाएंगे baseline जो है उसी से हम measure करेंगे कि circular cross section वा reading क्या है वो मैं आपको दिखा भी दूँ मैं अगले वाला diagram में फिर से दिखा दूँ इस बात को यहाँ तो बड़ा मैंने दिखाने रखे यहाँ पर ऐसे horizontal line होगी ऐसे मैंने बना दिया this line is your baseline ठीक है और यह जो baseline है यह कहीं न कहीं हमारा circular scale है उसको touch कर रहा होगा जहां कहीं touch कर रहा होगा वो reading होगी circular scale की जैसे इस case में हमारी baseline कहां touch कर रही है? 0 पर इसका मलब circular scale की reading क्या है? 0 अगर मालने बड़ा circular scale अमने इतना गुमाया बड़ा baseline जो है वो 10 से touch हो गई तो इसका मलब circular scale की reading क्या है? 10 I hope it's okay अगले वाले diagram में आप फिर से दिखा दू यह रही बड़ा आपकी baseline यह है बड़ा आपकी baseline इस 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 और यह baseline जो है अगर आप ध्यान से देखो तो यहाँ पर touch कर रही है इस से यह touch कर रही है यह अगर आपका एक तरह से 40 है 41, 42, 43, 45, 45, 45, 45 यह 46, यह 47 तो इसका मतलब circular scale की जो reading है circular scale की जो reading है मैं उसे 47 क्या सबता हूँ सुने बड़ा वाकिस से यह baseline जो है यह circular को कहीने की touch कर रही होगी जहाँ touch कर रही होगी वही circular scale की reading है फिर से देखना यह आपका 40 है यह 41, यह 42, यह 43, यह 44 यह फिर से बड़ीवाई line 45 यह 46, और यह 47 यह circular scale का 47 है यह हमारी pitch scale के baseline को coincide कर रहा है तो circular scale की reading क्या होगी है 47 फिर exactly reading कैसे निकालते हैं देख लेंगे यहाँ तक ठीक है बड़ा यह जो मैंने नाम बताया यह जो horizontal वाले जो line है इसको मैंने baseline कहा इसका एक नाम और भी है that is datum line datum line बोल दीजिए या बड़ा baseline बोल दीजिए एक ही बात है हम बड़ा कौन सा word जाता use करता है of course हम तो baseline शब्द ही जाता use करते है बाकि बड़ा ठीक है सारा का सारा डियाग्राम है बिड़ा ब्यूकुल ऐसा का ऐसा रहेगा measurements कैसे करते हैं वो हम धीरे धीरे देखेंगे हमने वे तक सिर्फ और सर्फ यह देख रहा है कि हमें exactly हमारा जो screw gauge है वो डिखने में कैसा होगा लिए कैसे का करता है मैं फिर से इस बात को बोलूँ में बड़ा कि यह जो portion है यह आपका stud है इधर वोना जो fix portion इधर जो move करता है जो fix portion है यह आपका stud है ठीक इसका आप एंविल निका सकते हो यह जो portion है यह आपका एक तरह से screw year spindle है screw year spindle जो है उसका move करा सकते है बड़े आराम से इस तरह से गुमा के अगर मैं इस तरह से clockwise गुमाओंगा तो यह इस तरह से अंदर चला जाएगा मैं ऐसे anti clockwise गुमाओंगा तो यह इस तरह से पीछ्या जाएगा इनके अंदर मैं बड़े आराम से और किसी भी object को इस तरह से फसा सकते हैं, ये आपकी main skill या फिर pit skill है और ये आपकी circular skill है, circular skill जीस structure पर है, this is your structure, this is your thimble, और आखरी के अंदर ये आपका ratchet है, अब ratchet का क्या काम है, एक बार जाद देखना, जैसे मान लिजे कि मुझे अपने इस pen का diameter measure करना है, तो मैं क्या मैं इस, मैं इसका ये thickness measure करने ये कोशिश करता हूँ, मैं नजदीक लेना है, और मैं इस टाइट कर दूँगा, अब ये exactly tight हो पाया है या नहीं हो पाया, ये चेक करने के लिए, अब मैं इस ratchet को गुमाऊंगा, और जैसे ratchet नहीं ये टक तक की आवास कर दी, I hope you are hearing this, ये अगर आवाज आगई, it means that अब ये tight हो चुका है, अब ये tight हो चुका है, तो अब ये तक हमने सिर्फ हो सिफ क्या सीखा है, ये सीखा है, कि इधर वाला दो fixed portion है, वाला आपका stud है, ये वाला दो portion है, ये आपका spindle है, screw है, ये बीच में आपकी object है, जिसके ठीकने साब क measure करनी है, ये ढंक से tight हो चुका है, ये पता करने के लिए आपने ratchet को ऐसे घुमा देना, ratchet भी पर आइसको tight कर सकता है, ये रेचेट में जैसे ये आवाज आए, it means that आपको और ज़्यादा घुमाने के जरुरत नहीं है, ये ढंक से tight हो चुका है, fair enough, किस तरह से ये main scale reading और circular scale reading डेलते हैं, ये भी हम थोड़ तेर में देखते हैं, अब अभी तक सारी बात समय आगे, आगे चलते हैं, next is, कि reading कैसे measure करनी है, आखिर में thickness diameter कैसे measure करनी है, उनको measure करने से पहले हमें हलका फुलका ये दिमाग लगना पड़ेगा, कि हमार जो pitch scale है या और circular scale है, उनकी readings का अ पिछ scale पर आता है, जो हमारा pitch scale है, it looks like this, बड़ा वो दिखने में काफियर तक ऐसा होगा, उस pitch scale में सबसे पहले बड़ा यहाँ कहीं कोई ने कोई एक baseline बनी होगी, इसको बड़ा हम baseline कहा सकते हैं, इसा हम baseline बोन ते, सबसे पहले बड़ा यहाँ कहीं कोई एसे, 0 बना होगा, और उसके बाद, इस pitch scale पर कुछ रिडिंग संगे, यह अक्सर बड़ा एक एक-एक मिलिमेटर के gap पे होती है, ऐसे, एक-एक मिलिमेटर के gap पे वह पी हैं, एक एक मिलिमेटर के gap पे होती हैं, एक फिर वन मिलमेटर एक दो तीन चार पाथ छह साथ आठ नो फिर बड़ा ऐसे में एक बड़ी लाइन के देता हूं दस डिविजन के बाद अफकोर्स आपका वन सेंटीमेटर आ जाएगा ठीक है फिर से बड़ा हूं वन तू स्वरी फ्री एक एक मिलमेटर के गड़ पर एसे मारकिंग लेगे हूं जो इसे हमेशा हो बड़ा जरूर नहीं है लेकिन इन जनराल हमार पास जो स्कूरु गेज होते हैं उनके अंदर ऐसे बड़ी बड़ी लाइन बनी हो थी एक एक सेंटीमेटर की और उसको बड़ा ऐसे टैन इक एक पर इसके अंदर इन दोनों के बीच का जो गैप है इन दोनों के बीच का जो गैप है वो अफकोर्स आपका जैसे सिंपल मीटर स्केल में होता है यह जो एक मिलिमेटर है यह एक तरीके से लीस्ट काउंट है किसका पिच स्केल है हमारी जो pitch scale है उसका least count जो है वो एक तरह से 1 mm है हमारी pitch scale जो है वो 1 mm से छोटी length को measure नहीं कर सकती कौन measure नहीं कर सकती हमारी जो pitch scale है screw gauge के अंदर सिर्फ pitch scale थोड़ी है circular scale भी है लिए हमारी जो pitch scale है वो 1 mm से छोटी length measure नहीं कर सकती यह वाली बात है, यह एक मिली मिटर बड़ा इसका गया बात है, यह हमारी least count of pitch scale है in general, in general, तो भाई जो pitch scale है, उसके दिर बड़ा है आपका एक मिली मिटर है, यह एक तरह से least count है हमारी pitch scale का, यहाँ पर हम एक term define करते हैं, that is known as pitch, बड़ा हम एक term define करते हैं, जिससे हम बोलते है pitch, pitch हम किसको बोलते हैं, बड़ा सुनिएगा इस बात को, pitch के 2-3 cents है, बड़ा pitch के 2-3 cents हो सकते हैं, pitch basically हमारा तो circular division है, वो actually हमारे इस पूरे के पूरे pitch scale की उपर घूम रहा है, उस पूरे circular division को अगर मैं anticlockwise पूरा का पूरा एक चकर लगा दूँ, तो वो सारका सारा बड़ घुमाओगे, तो हमारा circular scale पीछे आएगा, पूरा का पूरा एक चकर काटने पर वो कितना पीछे आता है, pitch scale पर कितना पीछे आता है, that distance is known as our pitch, that distance is known as our pitch, तो सबसे पहले पिछे जफेंड कर रहा हूं, pitch is distance distance traveled by circular scale on pitch scale while it completes one rotation while it completes one rotation आपकी तो circular scale है, जब तक एक rotation complete करेगी, जब तक एक rotation complete करेगी, तब तक circular scale, pitch scale पर कितना चल ली है, then distance is known as our pitch, यहां तक बड़ा बात समी जा लागी, तो बड़ा simply pitch जो है, वो क्या है, कि हमारा तो circular division है, उसको मैं गुमाऊंगा, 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 प्ला मेरा 1 mm भी है, 0.5 mm भी हो सकती है, वो कैसे होगी हम देख लेंगे, आपको उसको चिंता करने की ज़रूरत नहीं, फिर भी इस बाग पर डंक से सुनना, मान लो कि इस pitch scale के ओपर मैंने ऐसे को circular division रख दिया, और वो circular division का 0 है, वो इस baseline से coincide कर रहा है, पिर मैंने इसको पूरा गुमाया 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 पहले यहाँ था, वो चलते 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 मान लो बड़ा 2 mm चल लिया मान लो 2 mm चल लिया अगर वो 2 mm चल लिया इस बात का मतलब भी होगेगी pitch length है 2 mm pitch length है 2 mm अगर मान लो कि पूरे की पूरे circular division को मैंने पूरा का पूरा एक rotation complete कर दिया और वो circular division pitch length पर सिर्फ उस 1 mm चला इसका मतलब हमारी pitch जो है वो 1 mm है अगर मान लेजे कि उस पूरे पूरे circular division को मैंने ऐसे पूरा पूरा एक चकर complete करवाया और एक चकर complete करने पर मान लीजे कि वो इस pitch scale पर 3 mm चल लिया तो बड़ा pitch length कितने होगी 3 mm होगी सिंपल सी बात यह है कि आपका जो pitch है वो distance traveled by circular scale on pitch scale violet completes one rotation circular scale अपना पूरा पूरा एक rotation complete करता है उस एक rotation के अंदर वो कितनी distance travel करता है किस पर? pitch पर उसको हम क्या बोलेंगे बड़ा? pitch length बोलेंगे या फिर simply pitch बोलेंगे I hope you get to the point आगे चलते हैं हाँ बच्चो जैसे आप देख सकते हो कि यह जो baseline है ऐसे horizontal line है यह circular scale के 0 से coincide कर रही है अब मैंने क्या किया कि इस circular scale को इस तरह से anti-clockwise गुमाना start किया और गुमाते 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 मैं 40 वे पहुँच गया 60 वे पहुँच गया 70 वे पहुँच गया 80, 90 चलते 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 मह वापस 0 पहुँच गया और इस 0 को मैंने क्या किया कि वापस से baseline के साथ coincide करा दिया तो सारा का सारा circular division जो है वो मेरा पूरा rotate कर चुका है और पूरा rotate करने के दोरान आपने notice किया होगा कि यह main scale थी न इसके 0 के आगे वाली जो reading है वो हमें दिखना start हो गई है यह of course 1 mm है यह तापको 0 नच आई रहा है इसका अगला वाला क्या है 1 mm इसका मतलब circular division को मैंने पूरा का पूरा एक चकर complete कर दिया और उसको एक चकर complete करने पर anti-clockwise complete करने पर आपका 1 mm shift हो गया है circular scale किस पे हमारी main scale, हमारी pitch scale पे तो एक तरह से हमारी 1 mm जो है वो इस पर की pitch है मैं फिर से इस बाद को दिखाता हूँ कि चलो मैं यहाँ से फिर से पूरा पूरा एक चकर complete करता हूँ जैसे मैं पूरा चकर complete करने का मैं 20 पहुंच गया, 30 पे, 40 पे 50 पे, 60 पे 70 पे, 80 पे 90 पे, 100 पे 100 obviously means वापे से 0 पहुंच गया और मैंने वापे से 0 को coincide कर दिया baseline से, आप notice करना अगली वे line आगई है, यह आपके 0 थी यह 1 थी, यह 2 थी इसका मतलब पूरा को पूरा चकर complete करने पर वापिस से में 1 mm आगे चला गया हूँ it obviously means that कि हमारा यह जो screw gauge है इसका pitch length जो है इसकी pitch जो है वो 1 mm है I hope I get the point हाँ बच्चों, बिलकुल शुरुआत में आप एक बात notice कर सकते हैं कि जो मारा stud और यह जो screw है मदब हमार जो stud है वो इस screw को साथ touch कर रहा है उस case में उस case में reading 0 आने चाहिए reading 0 है यह बात में notice कर लिए होगी कि जो baseline है वो और circular को जो 0 है यह दोनों coincide करेंगे अब आपको समझा रहा था pitch तो चलिए सुनिए मैं क्या कर रहा हूँ कि इस पूरे circular division को ऐसे anti clockwise गुमा रहा हूँ और गुमाते वे देखा कैसे 20 पे आ गया 30 पे आ गया 40 पे आ गया 50 पे आ गया मेरे वाले में 100 divisions है 70 पे आ गया 80 पे आ गया 90 पे भी आ गया और चलते चलते वापस 100 पे आ गया पूरा का पूरा मैंने circular division जो है उसको एक चकर complete करा दिया तो हमारा circular division जो है वो हमारी pitch scale पर ध्यान से देखो पहले सिर्फ ये zero touch था अब आगे वाला reading दिखना start हो गई है ये आपका 1 mm दिखना start हो गई है It means that कि मैं इस circular division को anti clockwise अगर मैं एक पूरा चकर complete कराता हूँ तो ये circular division जो है वो हमारी pitch scale के उपर 1 mm चले लेगी और यही 1 mm जो है ये हमारी pitch length या simply pitch है और भी देख सकते हैं चलो मैं वापस से इसको एक चकर और complete कराता हूँ 20 पे आ गया, 30 पे आ गया 40 पे, 50 पे 60 पे, 70 पे 80 पे, 90 पे और वापस में कहाँ पर आ गया, 100 पे 100 मिलना वही 0 इस 0 का मने वापस से उस base line के साथ ऐसे coincide करा दिया ऐसे coincide कराता है, आपको notice हो गया वहाँ ये तो 0 था, ये 1 था, वो 2 mm न नजर आना स्टार्ट हो गया इसका मतलब अगला एक चकर complete कराने पर वापस से 1 mm चल लिया है कौन? circular scale किस पर? हमारी main scale पे, pitch scale पे तो pitch length कितनी हो गई है? pitch कितनी हो गई है? पूरा चकर complete करने पर 1 mm चल लिया तो pitch length तो 1 mm इसका उल्टा भी सही है अगर मैं इसको अगर मैं इसको ऐसे clockwise घुमाओं तो अब यह tighten होगा मतललब screw tighten होगा एक तरह से अगर मैं ऐसे पूरा पूरा चकर complete कराते इक रहते इक रहते उल्टा आँ हूँ है अगर मैं चलते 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 रहते वापस से अगर मैं एक चकर complete कर दूँ तो आपने नोटिस करने साथ कि वहारा जो सेकंड एक मिलमेटर पहुंच गाओ तो एक चकुप्लीट करूँ लुए चाहिड करूंगा तो एक मिलमेटर आ गया हूंगा फिर एंटिक Лगवा से अगर मैं इसको स्कूर्व को स्कूरू को टाइफ करूंगा तो अफ्कोर्स पूरा चकर complete करने पर एक मिलमेटर में वापिस से इधर की तरफ आजाओंगा पीछे की तरफ आजाओंगा तो एक मिलमेटर क्या होगी है हमारी पिछले इंत होगी है आए हो बीड़ा पिट समझ में आगे हैं चले बच्चों आगे चलते हैं नेक्स इस से के से से वाटीद से किया है मेरा आपका हलह का होगा में दिखाई हो इस से के लख ब़ा या इदेया है कि यह सर्कुश स्केळ जो है यह मौंटेट है कि स्मौंटेट है is मौंटेड आ एमारा एक PS scalar पर और है दिश से इस कर ऑच बडका है है and of course mounted है it is moving on pitch scale और pitch scale पर कितना move करती है एक चक्र कुप्लेट करने पर वो हमारी pitch है या pitch length इस circular scale के अंदर में कुछ नहीं कुछ divisions होते हैं जिसे हम circular scale divisions कह सकते हैं ऐसे बटा divisions बना रखके होते हैं 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 10 10 बना रखके होते हैं यह division 10 बेखो सकते हैं 20 30 बेखो सकते हैं 40 100 बेखो सकते हैं circular scale divisions जो हैं मैं उसको c sd लेख दूँ इन general इन जनरल सो होते हैं, अक्सर सो होते हैं, पचास को सकते हैं, इन जनरल, दस बाइफ होते हैं, इन जनरल बड़ा circular scale divisions जो हैं, वो आपके 100 होते हैं, इन जनरल, हमेशा नहीं बड़ा, अफिर से बोलतों इस बात को, इन जनरल, advance बगर का सवाल आएका तो मान के चलना, कि उसमें होते हैं कि circular scale divisions के सेंके बड़ा 200 हो, 50 हो, 60 हो, main में तो फिर बड़ा ठीक है, जो simple screw gauge होता है, उसी पे सवाल पूछ लेते हैं, otherwise बड़ा ठीक है, ये तो कुछ भी हो सकता है, तेक हैं, कितने नमबर हो सकते हैं, अच्छे एक बात हो, circular scale division की value, circular scale divisions कितने हैं, इनकी value चितनी ज जादा accurate होगा, मतलब उतनी ही precise readings वो दे पाएगा, सुनना बड़ा कैसे, मिल बात सुनना, ठीक हैं, अब कोई मुझसे पूछ ले, कि sir what is least count of circular scale, तो आप तो सिर्फ और सिर्फ ये सोचो, कि मान लिजे, let's say, कि आपके पास school मिला कर इस circular scale पर 100 divisions, 100 divisions हैं, और आप पूरे के पूरे circular scale को मान लेजे कि पूरा का पूरा चकर complete कराते हो, पूरा का पूरा चकर complete कराते हो, तो आपका circular scale जो है, वो pit scale पर 1 mm चल लेता है, इसका मतलब भी यह हुआ, कि वो जो 100 divisions है ना, circular scale के, वो 1 mm के बराबर है, तो एकलोता जो, मतलब एकलोता जो आपका division है, वो किसके बराबर होगा, 1 by 100 mm, किसके बराबर है, 1 by 100 mm, और यह जो 1 by 100 mm है, यह हमारा हो जाएगा इस circular scale का least count, मैं repeat करता हूँ मेरे statement को, एक बार बड़ा फिर से, सुनना इस बात को, मान लीजे, मैं values दे रहा हूँ, कि हमारी pitch length जो है, वो 1 mm है, और हमारे circular scale पर 100 divisions है, मतलब मैं पूरा circular scale को अगर गुमा दूँ, ऐसे clockwise, तो हमारा circular scale pitch scale पर 1 mm चल लेगा, तो इसका मतलब वो 100 divisions circular scale पर है, वो इस 1 mm की बराबर है, तो इकलोता, मतलब यहां से आता कि यह जो इकलोता division है, यह किसको represent कर रहा है, तो आप बोलोगे, किसर 100 division अगर 1 mm को represent कर रहे हैं, तो इकलोता जो division है, circular scale का, वो represent कर रहा है, 1 by 100 mm को, और यही है हमारे circular scale की least count, तो circular scale की least count जो है, उसका तुमें एक सिधा का सिधा formula निकाल सकते हो, कि that is, pitch length divided by number of circular scale divisions, pitch divided by number of circular scale divisions, pitch एक तर से क्या था, pitch एक तर से था, हमारा जो, हमारा जो बड़ा क्या करते हैं, जो हमारा pitch scale है, उसके उपर move कर रहा है, कौन circular scale, पूरा चकर कांटने पर हमारा circular scale कितना चल लेगा, pitch scale पर उस length को ने बोल दिया है, pitch, that divided by number of circular scale divisions is known as least count of our circular scale, और जो circular scale का least count होगा, इसी को हम बोलते हैं, least count of, least count of, क्याना मेरा अपना screw gauge, यही हमारे screw gauge का least count, I hope आप इस बात को समझ करूंगे, हमारे पास, जो बड़ा मेरे पास, जो screw gauge पड़ा है, उसके बारे मैं अगर मैं कहूं, तो मैंने जैसे आपको दिखाया भी फिलाल, कि इसकी pitch length जो है, या simply pitch जो है, वो 0.1 cm है, या फिर बड़ा 1 mm है, ठीक है, और इसके पास, circular scale में 100 divisions है, मैंने आपको अभी दिखाया बड़ा, 100 divisions है, मैंने आपको दिखाया कि circular scale पे 100 divisions है, तो कोई मुझसे पूछ ले कि मेरे वाले screw gauge का least count क्या है, मेरे वाले screw gauge का least count क्या है, तो आप कहा सकते हूँ कि सर्थ, screw gauge का least count मतलब circular scale का least count, और circular scale का least count का मतलब यह है, कि जो आपकी pitch length है, that divided by circular scale divisions की संक्या, pitch length है वड़ा, आपके पास 1 mm, और ये हैं आपके पास 100, that comes out to be 1 by 100 mm, या फिर आपका 0.01 mm, आप देख सकते हूँ कि हमारा screw gauge है, वो इतना accurately, इतना accurately length को, thickness को, radius को, diameter को measure कर सकता है, हमारा तो simple meter scale होता हूँ, तो सिर्फ हो सरफ 1 mm तक ही measure कर सकता है, ये तो 1 mm by 100 तक measure कर सकता है, I hope you get the point, तो तो simple आपके screw gauge होते हैं, उनका least count 0.01 mm है, लेकिन मैं एक hypothetical screw gauge लूँ, और उसके बारा में कुछ बाते कहूँ, तो उसको में एक एजस सवाल पूछता हूँ, सबसे पहले बड़ा सवाल देखे, बड़ा लिखना, सबसे फ्रोच लिवाँ, एक में बड़ा सबसाएं, it moves one millimeter on pitch scale if number of circular scale divisions are hundred then find but up doh cha pooch rao pahli hai pich kitna hai second least count of this screw gauge is a screw gauge ka least count kya hai sabse pahle pich length kya hai maigar sawal kisaf se agar dhekho to circular scale ko agar maigar dho baar agar rotate karta ho to up with scale per 1 mm chalye di hai agar maigar us ko aik rotation pura do to of course bada up with scale per kita chalyegi one by two millimeter that comes out to be 0.5 mm aur aap jantar ki by definition circular scale circular scale eek rotation ke under pitch scale per kitna chalte hai wahi toh humari hooti hai pitch toh mere piyare bach chou yeh tu hai aap ki pitch chik hai muczse ko poochhe ki sir least count kya hooghi humar screw gauge gauge jam jantate least count is of course pitch divide by number of circular scale divisions pitch is of course 0.5 mm then divide by beta kitne divisions bol rakhye hai sawal ke under mere kyaal se hundred bol rakhye hoongi haan hundred bol rakhye humar paas answer aaga hai that comes out to be 0.5 upon hundred millimeter yaya bada 5 into 10 raise to power minus 3 millimeter yaya bada simply 5 micrometer jayse aap lekhna chao vayas se lekhsakti yaya aapke is screw gauge ki least count hai of course bada this screw gauge is not the same which i hai i hope we get to the point kata hai ki exactly hum kuil thickness yaya diameter measure kaise ka sakti hai na ki kaise ham screw gauge ko use karke thickness yaya ful screw gauge sorry thickness yaya ful diameter measure kaat how to measure how to use screw gauge how to use screw gauge screw gauge ki to reading hooghi us mei dho part hooghi eek hamaari of course joe bada main scale hai us reading hooghi eek hamaari circular scale ki reading hooghi to messi liko you entire reading hooghi it will be pitch scale reading yaya ful bada main scale reading jaya se bolna choda vayas se bolsa ful plus circular scale plus bada aapke circular scale jaya bada aapke circular scale that is main scale reading plus of course bada aapke circular scale muskoo csr is cop msr accept those cops csr yes yes our msr cash the key product sapsa pahlemic barna pitch scale reading yaya ful main scale reading jaya wu batata hooghi kaisi milti chakay chakay pahle bada main scale reading hooghi yaya aapke bada pitch as ss tj kya क्या कि बढ़ा ऐसे 1 mm, 2 mm, 3 mm, 4 mm, 5 mm, 6 mm, ऐसे लगे होंगे तो आप जो 7 mm यो लाइन है वो तो आपको नजरी नहीं आ रही है आपको सिर्फ ओसर्फ सिक्स्त मिलिमेटर के नजर आ रही है आपको नजर आ रहा है 1 2 3 4 5 6 तो आपको एसक्टिव कि आपके जो मेन स्केल रिडि उसने चुपा लिए आपको कितना नज़र आ रहा है 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 point something rating आने चीए है, आपकी main scale rating जो आपके वो 6 mm है, जैसे मैं example ओर टो, बड़ा मालने जिए कि आपके पास ये है pitch length, और इसके उपर बड़ा आपका ये circular scale इस तरह से लगा हुआ है, ये बड़ा बीच वाली baseline है, ये मालने जिए बड़ा आपका 0 है, और इसके बड़ा मालने जिए कि आपके पास ये 1 mm, ये 2 mm, ये 3 mm, ये 4 mm, तो 1, 2, 3, 4, 5 हो देखी नहीं ना, तो आपका ओकता से मेरी main scale rating जो है, वो simply 4 mm है, that's it, that's it, तो main scale rating तो बड़े राम से निकाल सकते हैं, छेक्ष, अब circular scale rating क्यासे निकाल होगे, circular scale rating क्यासे निकाल होगे, सुनना बड़ा इस बात को, पहली बात तो circular scale rating के अंदर हमें least count के जरुरत पड़ेगे, वो कैसे पड़ेगे, सुनना इस बात को, माल लिजे कि बड़ा आपके ये simply pitch और ये बड़ा आपका circular scale ठीक है और ये base लाएं ये base लाएं और circular scale के अंदर माल लिजे मैं ऐसे बनादू एक बार के लिए circular scale के लिए कि यहाँ बड़ा 0 है यहाँ 10 है यहाँ 20 यहाँ 20 है यहाँ 30 है यहाँ 40 है पीछे 50-60 ऐसे लगाता चलते जा रहे है तो क्या होगा कि ये जो आपके baseline होगी ये जो baseline होगी ये कही न कहीं circular scale के किसी division से coincide करेगी circular scale के division से कही न कहीं इस तरह से coincide करेगी जहाँ पर ये coincide करे ना उस number को note कर लो जसे इस वाले case में किस से coincide कर रही है 20 से 20 को note कर लो अब तुम दिमाग लगाओ कि इसका एक एक division जो था हमारा जो क्या नाम पढ़ाई है ये जो circular scale है इसका एक division जो था वो एक millimeter के बराबर था 1 by 100 millimeter के बराबर था वो हमारा least count था अगर एक एक division जो है वो अगर 1 by 100 millimeter के बराबर थे तो 20 कितनों के बराबर होंगे तो आप बोल सकते that is 20 into 1 by 100 millimeter तो आप बढ़े राम से कह सकते हो कि circular scale rating जो है उसका एक formula निकाल सकते हो क्या that will be least count जो आपने निकाल लिया है multiplied with circular scale का कौन सा division है जो pitch length की baseline से coincide कर रहा है that is number of division sorry number of division of circular scale which is coinciding the baseline बस इतना से काम करों यह हमारी circular scale रिटिना जै अब मैं वापस मेरे बुद्धे पर आता हूँ least count है, यह least count है, यह least count है, यह हमारे रिटिना, I hope I get the point, बढ़ा हम करके देख भी लेंगे, मैं आपको करके दिखा भी दूगा, मैंने एक छोटा सा पहले सही एक example ले रखा है, इसको आराम से बच्चों सुनना, मान ले बढ़े बढ़े object है, मुझे इसकी length measure करनी है, sorry, thickness measure कर नहीं है, तो मैंने इसको इस तरह से screw gauge की बीच में फसाद दिया, exactly first गया है, यह कैसे पता लाएगा, इस रेचर से पता लग जाएगा, ठीक है, रेचर से पता लगने पर बढ़ा इस तरह का arrangement है, मैंने इसको zoom करके दिखा दिया, zoom करने पर हमारी main pitch scale है, उसके 1 mm, 2 mm, 3, 4, 5 6, 7, 8 नहीं दिखा रहा, सिर्फ 7 तक दिखा रहा है, उसके बाद तो आपके circular scale start होगे, तो आपने कह दिया कि सर मेरी main scale reading है, वो तो आगी है, 7 mm, mm जो है, वो एक तरह के से हमारे pitch scale का एक तरह से least count है, अब आगे क्या, आगे यह जो मुझे दिखा रख रख है, क्या ना में circular scale, इसमें बढ़ा सिर्फ और सिर्फ 50 divisions ही दिखा रहे है, पूरे के पूरे, सारे के सारे 100 divisions है, लेकिन हुआ क्या, कि बढ़ा 40 division यहां है, 50 division यहां पर हो, कोई बीच का division जो baseline से touch हो रहा है, count करते बढ़ा, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 47 number वाला coincide कर रहा है इसके साथ, तो आप कह सकते क्यों कि हमारा जो circular scale reading है, उसकी value आ गई है, least count multiplied by वो number, इसे least count क्या है, बढ़ा least count है, pitch length, कुछ नहीं बोल रखा तो पूंद बढ़ा 1 mm निमान के चलेंगे, divide by, बढ़ा कित तो इसमें total divisions है, total divisions बढ़ा कुछ नहीं बोल रखा तो गेन पन 100 बान के चलेंगे, तो least count मेरे पा coincide कर रहा, 47th number, तो 47, अब मगर आप से पूछ बढ़ा मेरी final reading क्या आएगी, तो आप बोलो किसे मेरी final reading जो आएगी, वो आएगी, main scale reading, plus of course circular scale reading, main scale reading मुझे पहले से पता है कि 7 mm है, plus circular scale reading मेरे पास आगी है, 1 by 100 into 47 mm, that comes out to be 7.47 mm, तो इस object जो thickness है, वो हमने measure कर लिए, that comes out to be 7.47 mm, not that tough, बड़ा राम से सारा सारा काम बन सकता है, बन दी क्या होगा? यह बड़ा हमने एक pen फसारक है, और इस pen का हम diameter measure करने वाले हैं, और यह main scale reading और यह जो circular scale के जो reading है, यह हम ठोड़ा देखते हैं, मेरे खाल से picture थोड़ी clear तो है ही, सबसे पहले main scale reading देखो, main scale अगर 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 reading देखो, आपको बड़ा नजर आगे होगा, कि 5 divisions तो आगे ह बात करते हैं, circular scale की, circular scale के अंदर आपको नजर आगे होगा, कि यहाँ पर तो 70 है, इधर 80 है, और जो baseline है, यह यहाँ कहीं touch कर रही हो, 70 और 80 के बीच में, अगर हम डंक से count करते हैं, तो बड़ा second और third जो line है, वो roughly touch कर रही है, इस baseline को, तो आप कह सकते हो कि circular scale division जो है, वो 72 जो है, वो coincide कर रहा है, baseline को, तो आप कह सकते हो, कि main scale reading तो आगई है, 8 mm प्लस, circular scale reading आगई है, least count, 1 by 100 times 72, तो answer आगया है, 8 plus 1 by 100 into 72 mm, that is 8.72 mm, I hope you get the point, आगे चालते हैं, जैसे बड़ा मैंना, इस hard disk की thickness measure करने वाला हुआ, तो मैंने इस को एक बीचे में फसा दिया, और फसाने के बाद मैंने इसको tight कर दिया, tight करने के लिए मैं चलो कि चलो मैं इसको, यहां से थोड़ा tight कर देता हूँ, अब exactly tight हुआ या नहीं हुआ, यह check करने के लिए मैंने इस ratchet को गमा दिया, और रेचेट थोड़ा सा तो गूमा, और जूम हो रहा है, जूम होगे, अगर ध्यान से देखो, तो बड़ा आपको 5 mm के आगे 10 mm तो नजर आ रहा है में स्केल पे, तो में स्केल रिडिंग तो आगे आपके 10, और जो आपकी baseline है, वो touch कर रही है, 20 तो यह है, 20 से पहले वाला, जो 19 है, वो touch कर रहा है इस baseline से, तो में स्केल रिडिंग है, circular स्केल रिडिंग आप कैसर, तो कि 19th coincide कर रहे है, तो 19 into 1 by 100, तो आंसर आगे है आपका 10 mm plus 1 by 100 into 19 mm, तो आंसर आगे है 10.19 mm, जैसे हमने एक hard disk को कितिकनेस मेजर करने के लिए बढ़ा उसको फसाद है, और फसाने के बाद ये readings है, मैं एक बार आपको हलकी फुलकी बड़ा readings दिखाएता हूँ, हाँ, ये बड़िया दिख रहे हैं, readings अगर देखोगे, तो 10 mm जो है, वो तो आपको ढंक से नजर आ रहा हुगा, और उसके बाद 18th circular scale division जो है, बड़ा वो coincide कर रही है baseline से, गोर करना बड़ा, 10 mm तो आपको main scale पर दिखी रहा होगा, और उसके बाद circular scale का जो 18th है, ये तो 20 है, उसका अगर 30 है, ये तरवाटा 15 होगा, 10 होगा, ये जो 18th division है, ये coincide कर रही है baseline से, तो आप कह सकते होगे, reading है 10 mm, वो तो main scale, plus 1 by 100 mm है, वो तो least count multiplied by 18 है, तो आपका answer आ गया है, 10 plus 1 by 100 into 18, that is 10.18 mm, इस hard disk की जो थिकने से, इस तरह से बड़ा राम से measure कर सकते हो, इस hard disk की मैंने शुबाता है, जब set किया था, तो मैंने ratchet से measure किया, ratchet को मैंने आवाज तक तक तो देखा था, कि आवाज उससे आ जाए, और सारका सारा काम से बड़ा राम से बनेगा, I hope आप फिर से बड़ा इस reading को match करा सकते हैं, चली बच्चों, आगे चलते हैं, next is, zero error, zero error हम लोगो नहीं बड़ा current electricity के अंदर भी देखा था, और काफिए तक वैसा साई है, zero error किसी भी instrument की वो reading होती है, जब actual reading zero होने चाहिए थी, सुनना इस बात को, जैसे माल लेजे कि आपके पास क्यों प्रणि स्कूर्टी, स्कूर्टर या बाइक है, ठीक है, और साउस का जो speedometer है, उसमें हलका सो की malfunction है, और उसके कारण जो स्कूर्टी जब खड़ी है, तब भी, स्कूर्टी आपके बाइक खड़ी है, तब भी उसका जो speedometer है, वो reading zero नहीं दिखा रहा, बलके let's say five kilometers per hour दिखा रहा है, जब actual reading उसकी zero होने चाहिए थी, उसके five kilometers per hour दिखा रहा है, तो ये जो five kilometers per hour है, ये हमारी उस scooty या bike का जो speedometer है, उसकी zero error है, मेरे के इस काम का है, हमारे इस तरह काम का है, कि मानलो कि अगर हमने scooter दोड़ाया, और इसी speedometer ने reading दिखा दी, कि आपकी speed तो 65 kilometers per hour है, इन हम समझ गये कि हमारा speedometer तो थोड़ा सा गलत है, speedometer तो गलत इसलिए कि जब हमना scooter खड़ा था, बाइक जब खड़ी जब स्कूटी खड़ी थी, तब भी five दिखा रहा था है तो, तो उस five को तो कम से कम minus करो, तब जाके तो आपकी actual reading आएगी, समझ रिस बात को, तो reading निकालने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, actual reading निक functioned instrument है कि जो भी reading दिखा रहा है, that reading is known as our zero error, तो इक बार के लिखना चाहब तो लिख सकते हो, zero error is reading given by malfunction instrument when actual reading should have been should have been zero, है कि निविटा, मतुरा सा और इसको डिटिल में संदा आता हूँ, अच्छे एक बात हो, अगर आपको कभी actual reading निकालने हो, जो भी आपकी reading न, इसमें zero error को minus कर देना zero error को minus कर देना क्या destالمर्यो बोटको से 0 मिंश क्रदीना, जैसे मेंने इस केस में जमारा स्कूटर नहीं चल रहा था, तब भी 550 पर हार स्पीड दिखा रहा था तो जब उसी स्पीडो में जब 65 किलो मेटर पर हार स्पीड दिखाई तो हम समझ गया की एक्चल रेडिंग जब वो 65 नहीं बलके 65 माइनस 5 60 किलो मेटर पर आपकी एक्चल में स्पीड होनी चाहिए मैं इस बात का एक example ओड़ लेता हूँ माल लीजे बड़ा इस तरह से कोई ammeter है इस तरह से कोई ammeter है और बीचों बीच जो है वो zero ampere दिखा रहा है इधर जो current है वो positive दिखा रहा है इधर जो current है वो negative positive negative बड़ा सिर्फ हो सर्फ direction की बात है ये बड़ा कोई ने कोई तार है माल लीजे कि कभी इस ने कोई current नहीं जा रहा था इसी प्रकार का कोई current नहीं जा रहा था लेकिन ये जो आपका ammeter है ये reading दिखा रहा है ऐसे 1 ampere दिखा रहा है तो इसका मतलब ये हो गया कि इस ammeter की zero error है इस ammeter की zero error है और उसकी value है 1 ampere माल लो कभी मैंने इसमें current भेज दिया और current भेजने पर इसने reading दिखा दी let's say 7 ampere तो मैं समझ गया कि इसकी जो actual reading है बड़ा इसकी जो actual reading है वो है जो reading दिखा रहा है वो minus आपका zero error है उसको minus कर दो that comes out to be 6 ampere क्योंकि 1 ampere तो यह extra दिखा रहा है ना क्योंकि 1 ampere तो यह extra दिखा रहा है अच्छा ऐसा भी हो सकता है कि बड़ा यह रहा आपका ammeter बीचों बीचते बड़ा आपका zero है ही है इस तरफ positive है इस तरफ negative है यह तार है और तार में किसी प्रकार का क्रेंट वरेंट नहीं है तब भी आपका जो ammeter है वो current दिखा रहा है और current की value बता रहा है minus 1 ampere मतलब जो direction आपने plus मान रखी है उसके opposite direction में current जाता हो बता रहा है जा नहीं रहा है यह instrument खराब है instrument गलती है अब मान लो कि मैंने को current भेज दिया current भेजने के बाद इसने बताया कि यार current जो है उसकी reading तो 7 ampere बता रहा है बता किते रहा है? 7 ampere तो हम समझ गए कि actual reading जो है न actual reading जो है न वो reading minus reading minus reading minus 0 error 0 error इस बार 1 ampere नहीं है minus 1 ampere है, 0 error positive पे हो सकती है negative पे हो सकती है और कुल मिलाकर आपका current है वो 7 ampere नहीं बलकि 8 ampere है 8 ampere तो में feel भी ले लिए होंगे 8 ampere current है, उसमें से 1 ampere तो उसको 0 लाने में खर्च हो गया समझे बच्चो 1 ampere तो उसको 0 लाने में खर्च हो गया बाकि आपका 7 और है धुक्र नागर आपका actual current बड़ा कितना है 8 ampere है, उस 8 ampere में से 1 ampere तो इस needle को बीचों बीच लाने में ही खर्च हो गया, और उफकोर्स 7 ampere आगे और चलाई गया तो 0 error बड़ा इस तरह से हमारे काम आ सकती है 0 error positive हो सकती है, negative हो सकती है लेगन ये तो कहानी किस की थी ये तो बड़ा कहानी थी है हमारे क्या करते है अमिटर की थी सर हमारे क्या screw gauge के अंदर भी 0 error आ सकती है, बड़ा बिल्कुल आ सकती है सर कैसे निकालेंगे, कैसे दिखने में ये क्या होगा, बताता हूँ जैसे अपने पास जो बड़ा vernier caliper है, अब मैंने न इसके कोई चीज नहीं पसा रखी है और मैं इसके screw को और stud को टच करा रहा हूँ मतब वो जो anvil है और जो spindle उनको टच करा रहा हूँ टच करा दिया और टच होगे ये check करने के लिए मैंने इसको और ratchet को गुमाया तो आवाज आन लगी आवाज आन लगी, it means that कि बड़ा तरीका से ये set हो चुका है अब सुनिए बड़ा इस बात को अब इसमें ज़रा goal कीजेगा और करना और करना या आप जूम करना आप notice कर सकते हों कि मेरे वाले में जो baseline है वो और 0 है ये ये दोनों coincide कर रहे हैं अगर baseline और 0 coincide कर रहे हैं, it means that कि किसी प्रकार का कोई 0 error नहीं है if baseline and 0 of circular are coinciding it means that there is no 0 error मतलब ये reading भी 0 mm दिखा रहा है और of course यहाँ पर आपने कोई object अफसा भी नहीं रखी है तो 0 दिखाना भी चाहिए और 0 आ भी रहा it means that किसी प्रकार की कोई 0 error नहीं है लेकिन सारे के सारे screw case इतने अच्छे नहीं होते हैं, जितने मेरे पास है तो उस case में कोई error आप इसे प्रकार की कोई 0 error नहीं है कोई 0 error नहीं है यह तब होगा जब आपने जो हमारा stud था वो और जो बड़ा हमारा बड़ा जो screw था वो दोनों touch होगे बीच में कोई object नहीं है तो actual reading 0 mm आना ही चाहिए और हमारा जो screw case है वो भी 0 mm दिखा रहा है कैसे? 0 mm ऐसे दिखा रखा है कि main scale पर reading 0 mm है और जो baseline है वो और 0 जो है किसका circular scale का दोनों coincide कर रहे है तो 0 error तब आएगी जब आपका pitch scale reading तो 0 होनी चाहिए साथ यसाथ के अंदर आपके जो baseline है वो coincide करने चाहिए coincide with 0 of circular scale circular scale के 0 से coincide करने चाहिए ठीक है बटा कभी-कभी आपका जो screw gauge है वो बटा 0 error भी दिखा सकता है मतलब कि उस case के अंदर जो stud है और जो आपका बटा जो screw है वो तोनों touch हो जाएंगे तो actual reading तो 0 नहीं चील लेकिनी 0 से थोड़ी से जाधा reading दिखा देगा 0 से जाधा reading तब दिखाएगा बटा आपको नोट करना 0 से जाधा reading तब दिखाएगा जब उसको हम positive 0 error बॉल देंगे और positive 0 error तब होगी बटा जब pitch का जो 0 है वो उपर हो और circular scale का जो 0 हो वो नीचे हो ध्यानर ना बटा 0 of pitch scale is above 0 of circular scale और वो कितना उपर है यह चेक कर लो जैसे यह जो डियाग्राम मैंने बना रखा है जो डियाग्राम पहले से बना वह है उसमें गर देखो तो पिच का जो 0 है वो बटा आगर बना ऊपर है और circular scale का नीचे है और कितना ऊपर है बना नोट करना 1 and 2 सिर्फ 2 सिर्फ 2 circular divisions उपर है और अगर 2 circular divisions उपर है तो आप कह सकते हो कि 2 multiplied by एक circular division किसके बराबर होता है least count की बराबर least count कितना होता है 1 by 100 mm in general तो आप कैसे कि that comes out to be 2 upon 100 mm या फिर 0.02 mm अब आपकी जो भी रेटिंग आएगी ना उसमें से 0.02 mm माइनस कर दिना क्योंकि 0.0 mm तो तब भी दिखा रहा था जब बीच में कोई object फसी भी नहीं थी तो अगर मालनों कि कभी इसने रेटिंग दिखा दी में लेट से 1.21 mm तो हम समझ जाएंगे कि 1.21 mm के अंदर 0.02 mm तो कौन सा वाला है वो तो जीर वाला है उसको माइनस कर दो तो आप बोलोगे से 1.21 माइनस 0.02 तो बढ़ा आंसर आगया 1.19 mm नोट देट आगे चलो बढ़ा नेक्स्ट इस नेगेटिव जीरो एरर कब होगी बढ़ा नेगेटिव जीरो एरर तब होगी जब आपका जब आपका ये जो जीरो है सर्कुलर वाला ये उपर होगा और पिच स्केल का नीचे होगा आप लिखना चाहूं लिख सकते हूं कि जीरो ओफ पिच स्केल के ऊपर हो एच्छा लेगन ये हम लिखेंगे तो माइनस में लिखेंगे हमेशा इसको माइनस में लिखने के हम कोशिश करेंगे अब सुनना जैसे इस वाला एक्जांपल में अगर देखूं तो बड़ा ये वाला जीरो ऊपर है और ये वाला जीरो नीचे है अब बीच में कितने सर्कुलर डिविजन से मैं एक बार काउंट कर रहा हूं बड़ा होसता आपको देखें नहीं मैं काउंट करता हूं चार डिविजन नीचे हैं तो आप कैसे हैं कि 4 मल्टिप्लार भाई हर सर्कुलर स्केल का एक डिविजन जो है वो लीस्ट काउंट की बराबर है लीस्ट काउंट बड़ा कितना हो गया 1 बाई 100 देट कमस आट भी 0.04 मिलिमेटर यह इतना पीछे है इसलिए माइनस लगाना इसलिए हम जान गूच की बड़ा हमेशन नेगेटिव जिरो को माइनस सांट के साथ हम लिखेंगे लिखेंगे और जो मारा फुरमला था ना एक् ला चेहर को नेगेटिव लिखेंगा और फॉनला वापे सेम रहेगा कि एक्चुल रीडिनेग माइनस आपकी 0 जीरो प्लस में है तो प्लस में लिखो मायनस में है तो मायनस में लिखो. एक बात पर बढ़ा इस वाले case के अंदर क्या होगा जो आपका negative zero error वाला case है उस case में क्या होगा भई positive zero error वाले case के अंदर पहले जब zero error नहीं था तो बढ़ाज आपका circular scale जा जो था वो बिल्कुल जो pitch scale का जो zero था उससे coincide कर गया था जब आपके पास positive error रही है तब आपका circular scale हलका सा इधर आया तो आपको जीरो अभी भी दिख रहा है negative वाले case के अंदर क्या होगा कि जो आपका pitch scale के zero वाले के line होगी वो चुप जाएगी वो चुप जाएगी गोटा क्या होगी? चुप जाएगी तो ऐसे case में आप ऐसा कह सकते हो कि zero error वाले case के अंदर तो circular division जो होगा वो exactly pitch scale के zero के ऊपर ही होगा positive zero error वाले case में जो आपका circular scale है वो zero तोडा सा आगे होगा 0 आपको visible होगा जो pitch scale का 0 होगा वो visible होगा pitch scale का जो 0 होगा वो visible होगा लेकिन जब negative error होगा तब आपका जो scale है वो इस 0 के ऊपर चड़ जाएगा और आपको 0 बड़ी मुश्किल से दिखाए देगा तो आप ऐसे कह सकते हूं कि 0 of pitch scale जो है वो barely visible ये शब बड़ा याद रखना विल बी बेरली जो से ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है असान असान सवाल है इसलिए बड़ा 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 कुछ सवाल कर रहता हूं ये सवाल बड़ा आप आराम से इतिमिनान से करते रहे ना मैं थोड़ा फटावट ब बड़ा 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 रहा हूं जैसे बड़ा ये एक जीरो एर्र कमने एक arrangement पकड़ रखा है बड़ा देखना किस तरह का arrangement है इसमें आप बड़ा से पहले देखो कि इसके अंदर आपको 0 जो विसिबल है 0 वाली वाली वर्टिकल लाइन आपको अगर विसिबल है इसका म दोनों touch कर रहे हैं touch कर रहे हैं फिर भी इसका 0 और इसका 0 coincide नहीं कर रहा बलकि धान से देखो कि circular वाला जो 0 है वो नीचे है और main scale वाला जो 0 है वो ऊपर है main scale वाला 0 उपर है और circular scale वाला 0 अगर नीचे है तो पक्की बात है बड़ा कौन सी error है इसके अंदर तो आप बोल अगर आप count करते हैं बड़ा 10 यहाँ पर है 0 यहाँ पर है यह बड़ा 7th division जो है coincide कर रहा है इसका मलब यह वाला 0 7 division नीचे है 7 division नीचे है और अकिला circular division जो है वो 1 by 100 mm के बराबर है तो आप बड़े आराम से कैसा है कि 7 by 100 mm जो है या फिर 0.07 mm जो है यह हमारा एक तरह से positive 0 error है जो भी आपकी reading आये उसमें से बड़ा आपको यह minus करना पड़ेगा अब हमने कहा किया कि इसी screw gate से कोई object को measure किया जब मने object को measure किया तो main scale की reading बड़ा देखना 1 2 3 main scale की जो reading है बड़ा मेरे पास आगई है 3 of course mm और circular scale की मैंने देखा circular scale मैं देखा तो बड़ा लगा कि circular scale जो है वो बड़ा मैं फिर से count कर रहा गया 1 2 3 4 5 6 7th जो है वो coincide कर रहा था 7th coincide कर रहा था तो मेरे पास reading आ गई है बड़ा reading क्या आ गई है main scale reading आ गई है 3 mm plus हमारी circular scale reading circular scale reading होगे 7 into least count और मेरे पास आ गया इसमें से आपको 0 error भी तो मैनेस करें पड़ेगी तो आप बोलो कि सब 3.07 mm के अंदर से वो शुरुआत वाली 0 error that is 0.07 mm उसको अगर मैनेस करता हूँ तो इस object के thickness मेरे पास आ गई है 3 mm और होपर के रहे तो point तो हमें शाय इस तरह से बड़ा हम 0 error को मैनेस कर सकते हैं अगर 0 negative होती तभी माइनस करते हैं वह अलग बात है कि माइनस माइनस वापिस से प्लस हो जाता है लेकिन formula हम उसी तरह से याद रखेंगे हमें formula याद रखने में कोई दिक्कत नहीं है ठीक है बच्छों चली बच्छों कुछ सवाल करते हैं जल्दी जल्दी से बड़े नमबर स्क्रू गेज इस फिप्टी ठीक है अच्छी बात है इट मूस पॉइंट वन मिलिमेटर ऑन दो में स्केल फॉर वन कंप्लीट रोटेशन में स्केल रिदिंग इस तू डामिटर ऑफ द बाल इस बड़े राम से निकाल लेगे सब से पहले बड़े हमें लीस्ट काउंट नि मिरे पास आगे है जीरो पॉइंट फाइव मिलिमेटर शर्कुलर स्केल डिविजन की जो संग क्या है बड़े मिरे पास है पचास तो कर मुझसे पूछे के लीस्ट काउंट क्या होगा देट कमज आउट वी पॉइंट फाइव मिलिमेटर डिवाइड बाई 50 जो इट कमज कोई object नहीं फसार के अगे तो यहा है सिचु़ेशन यह है कि जो आपकी baseline है वो circular के 0 से coincide नहीं कर रही है बलकि circular के 5 से बड़ा हो coincide कर रही है जीरो तो बलकि नीचे रहा गया जीरो नीचे रहा गया और pick scale गा 0 उपर है तो obvious बात है कि इस सवाल के अंदर हमारी जो error है वो positive positive zero error है और कोई मुझसे पूछ है कि सरे positive zero error है कितनी तो चेक करो ले बड़ा zero यहां से 5 खाने नीचे हैं 5 brackets नीचे हैं तो आप कह सकते हो कि 5 times हर खाना हर bracket किसके बराबर है least count के बराबर है least count कितना है of course 0.01 mm है तो आप कह सकते हो कि that is of course 0.05 mm यह तो least count है जब हमने बीच में इसके बड़ा कोई object फसा दी एक bowl बड़ा फसा रखी है और फिर उसके बाद मुझसे पूछा है कि क्या के readings है वो सुनिएगा bowl बीच में फसाने के बाद बड़ा bowl बीच में फसाने के बाद main scale reading जो है वो तो मुझे सवाल में दे रखी है कि that is 2 तो that is of course 2 into बड़ा reading है 2 लेगन इसकी जो बड़ा pitch length है कि इतनी है 0.5 mm तो main scale reading आ गई है 2 into 0.5 mm समझगे उस बात को कि जो main scale reading है उसके अंदर जितने बड़ा खांचे बने है पहला दूसरा तीसरा चोथा पांच बाच बाच छट्टा इनके बीच का जो difference है यह 1 mm नहीं है सवाल के एसाब से बड़ा यह आपका 0.5 mm है यह भी 0.5 mm है तो दो खांचे जो है बड़ा किसके बराबाब में 2 into 0.5 mm तो main scale reading आपकी है 1 mm, main scale reading समझने आगे, main scale reading is of course 2 into 0.5, यहां तक ठीक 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 ठा, हर खांचा जो 0.5 mm इस तरह से आगे है, actual screw gauge में बड़ा जो हमारे पास पड़ा था उसमें तो हर खांच इड़ा जो थी बड़ा 5 scale पे वो 1 mm दूर से लिगने इस सव सवाल के अंदर बड़ा पहले से लिखावा है, ठीक है, हम दो मान लिया, हमारे पास actual reading क्या आएगी, हमारे पास actual reading आएगी, main scale reading, that is 1 mm, प्लस बड़ा पनी circular scale reading, बड़ा circular scale reading, बड़ा सवाल में जारा ध्यांस जो को 25 दिरक किये, 25 into least count, बड़ा least count कितना है, 0.01, that comes out to be 1 mm, प comes out to be 1.25 mm, ये तो reading है मेटा, actual reading ये नहीं है, actual reading अगर आपको निकालनी है, actual reading अगर निकालनी है, तो इस reading में से, वो शुरुआत वाले 5 mm, sorry, शुरुआत वाले 0.05 mm को मैनस कर दो, क्योंकि जो शुरुआत वाले 0.05 mm है, ये तो तब भी थे, जब आपने कोई object वीचे में प should be the answer, but the answer comes out to be C, I hope समझ गयोंगे, आगे चलते हैं, चले बच्चों, एक tough सा सवाल करते हैं, सवाल में थोड़ी calculation में वगर पर थोड़ी ज़्यादा ही है, हाला कि पुराना J का सवाल है, I.T. Advance का सवाल है, लेकिन सवाल में calculation थोड़ी सी ज़्यादा है, conceptually बहुत आप सवा सवाल नहीं है, सुनिवाच, इन देटर्मिनेशन ऑफ यंग्स मोडलर्स, वाई, वाई सिरलेज मेथट, बढ़ा सिरलेज मेथट इस सिंपली, ये तार के साथ अपने कोई मास लटका दिया, और उस मास लटका ने एक कारण उस तार की लंबाई कितनी बढ़ी आपने काले कर लिया, और उस से अपने यंग्स मोडलर्स सिंपली फॉमले स्ट्रेस अपन स्ट्रेंट से निकाल लिया, यह अपने आपमे एक्स्परिमेंटल मेथड है यंग्स मोड़स निकालने का, इस तार का दियामेटर है, वो 0.050 सेंटिमेटर, या फिर 0.050 इंटो 10 रस तो और इसमें जो absolute error है, डामेटर को measure करने में, वो of course बड़ा least count के बराबर है, least count बोल दो, या maximum possible error in measurement of diameter बोल दो, एक ही बाद है, तो diameter के अंदर जो maximum error हो सकती, that is 0.001 cm, कहा है कि बड़ा मेरे सब, the length of wire is measured by scale, ठीक बड़ा, जो तार की लंबाई है, वो मुझे 110.0 cm दे रखिया, that is of course 1.1, 1.1 meter, इस length को measure करने में भी error हो सकती है, और वो बड़ा error of course, जिस भी instrument से आप measure कर रहे हो, उस instrument की least count के बराबर है, सवाल में least count मुझे दे रखिया, that is 0.1 cm, ठीक है, अब of course बड़ा अपने कोई ने कोई मास लगाया, एक वेट लगाया बड़ा, बड़ा वेट मतलब mg हो गया, एक तरह से, वो मुझे 50 N दे रखिया, इसमें कोई error नहीं दे रखिया, it means that ये तो accurately measured है, ठीक है बड़ा, तार की लंबाई कितनी बड़ी है, वो भी सवाल के इंदे मुझे दे रखिये, और वो मुझे दे रखिये, 0.125 cm, इस length को measure करने में भी error है, मौस्क वड़ा एक बार के delta x लिख दू, और सवाल के इसाब से मुझे वो दे रखिये, 0.001 cm, हम से पूछा है कि youngs modulus को measure करने में वेड़ा कितनी maximum possible error हो सबती है, percentage error निकान ली होती है, तो calculation थोड़ी सी आसान होती है, लेकिन हमें absolute error निकान ली है, youngs modulus को measure करने में तो थोड़ा सा time तो लगेगा, सुनना वड़ाइस बार, कि सवाल में हुआ क्या, आपने ऊपर ही ऊपर किसी end से बड़ा तार को बाढ़ दिया, इसके लंबाई बड़ा आपको पहले से पता है, यहाँ से M मास की बड़ा block को आपने बाढ़ दिया, तो इस तार की लंबाई हल किसी बड़ा बढ़ गई है, X, तार का डाइमेटर मुझे सवाल के अंदर दे रखता है, तो cross-sectional area वगर सब कुछ अपने को एक तरह से पता है, मुझसे पूछा है कि Young's modulus क्या होगा, Young's modulus is of course, stress upon strain, stress is tension upon cross-sectional area, upon strain, strain is obviously changing length upon actual length, इसमें से अगर ध्यान से देखो, तो 4 जो है, वो accurately measured है, of course, mg, weight जो है, बढ़ा वो accurately measured है, π again accurately measured है, error जो हो वो d square में, X में और L में है, मैं आपको सिखा चुका हूँ कि आप इसमें बड़े अराम से लिख सकते हूँ, कि error in Y upon actual Y should be equal, बढ़ा, L पर पावर 1 है, इसलिए delta L upon L, plus, D पर पावर minus 2 है, मगर बढ़ा, error निकालने में, मैं मैं आपको सिखा नहीं करते हैं, plus 2 times, change in diameter, sorry बढ़ा, error in diameter upon actual diameter, plus, X की उपर पावर minus 1 है, minus 1 हम कंसेटर नहीं करते हैं, सिर्फ 1 कंसेटर करते हैं, that is, error in X upon actual X, अगर सवाल के अंदर मुझे fractional error पूछी होती है, तो यही बड़ा fractional error है, percentage error पूछी होती, तो मैं सबको 100 से multiply करता, और सारे के सारे values यहाँ पर मैंने लिखा रखी है, सटाक से answer जाता, लेकिन सवाल के अंदर हमसे Y की fractional error या फिर percentage error ना पूछ कर Y की absolute error पूछ रखी है, मतलब मुझे एक तरह से delta Y पूछ रख रहे है, डेल्टा Y पता गणने के लिए Y भी पतावना चीए Y को पर ले जाओंगा, तो Y मुझे पहले पतावना चीए, चलो बड़ा Y निकालते है, Y की value यही बड़ा, Mg बड़ा 50 है, 4 तो बड़ा 4 है, बड़ा सबको SI unit में लिखने कोशिश करना, L मतब बड़ा के लेंथ 1.1, Pi स्कार इस बड़ा अवकोर्स 22 भाइ 7, ठीक है, D स्कार बड़ा, बड़ा इस दामेटर, दामेटर इस 0.050 इंटो 10 रस 2 पावर मिनस 2 का स्कार, ये निवडा, फिर आगे है, X मतब बड़ा चेंजिन लेंथ, बड़ा सबको डंग से स्वाल करते हुए, मेरे ख्याल से 22.4 इंटो 10 रस 2 पावर 10 के आसपास बड़ा वैल्यू आती है, ये यूनित इस अफोर्स न्यूटन पर मीटर स्कार, यहां तक ठीक है, चली बड़ा, अगर मुझे, डेल्टा वाई अपोन वाई निकालना होगा, तो क्या करूँगा, 0.050 cm और उपर error in diameter error in diameter is of course 0.001 plus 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 delta x upon x delta x मतला x में कितनी error है x में error है 0.001 cm upon actual x actual x is of course 0.125 बढ़ वो cm cm आपके क्या हो गया हो गया हो गया हो अगर आपको delta y निकालना है तो यह जो आपने इतनी सारी value निकाली है इसको multiply करता है बढ़ा किस से y से y आजाएगा उपर y की बढ़ा हमने value पहले से निकाल चुके है that is 22.4 into 10 rest to power 10 newton per meter square इसके पास तो कोई unit है नहीं यह 0 नहीं बढ़ा यह जो बढ़ा हमने value निकाली है इतनी तो unitless है और इसके पास unit है newton per meter square तो of course बढ़ा आपका जो error in young modulus है बढ़ा उसकी unit of course newton per meter square ही आएगी और अब solve करते बढ़ा इसकी value लगभग लगभग बढ़ा 1.08 बढ़ा 1.09 के आसपास आती है जो सबसे नजदी की option था that was 1.1 into 10 10 newton per meter square यह सवाल बढ़ा tough हो क्यों गया इस वाली calculation वेल से tough हो गया यह calculation हो करना ही पड़ा otherwise तो कोई मुझसे fractional पूश्टा बढ़ा यह answer निकाल देते percentage पूश्टा तो इसको hundreds multiply करतेते समझे के बढ़ा आपको आगे अच्छा चले बच्चो एक सवाल और करते बढ़िया सवाल है बढ़ा आराम आराम से सुनना समझ रहा अच्छा सवाल है एपिच ओफ स्क्रू गेज is 1 mm अच्छी बात है बढ़ा जो pitch length है वो 1 mm है लेकिन जो circular scale divisions है उनके संक्या बढ़ा 50 ही है और circular scale divisions बढ़ा 50 ही है तो अब बिस बात है कि हमारा least count जो है वो आ गया है 1 mm upon 50 that is of course 0.02 mm याद रखना बढ़ा 0.02 mm यह है वन दे टू जो जोज अफ दे स्क्रू गेज आर इन कॉंटेट बढ़ा कौन से टू जोज की बात कर रहा है of course बढ़ा जो आपका stud था और जो आपका screw था दोनों touch हो रहे है of course rating 0 आनी चाहिए कुछ बढ़ा उने बीच में फसाई नहीं रखा लेकिन rating 0 नहीं आ रही बलकि यह लिखावा है कि तो 0 of circular scale lines circular scale का जो 0 है यह above the line of graduation line of graduation means बढ़ा के baseline के ऊपर है और बढ़ा फिर से देखना क्या लिखावा है क्या लिखावा है यह कहा गया है सवाल के अंदर यह कहा गया है कि circular scale का जो 0 है it is above हमारी baseline और मेरे ख्याल से मेरे बच्चों को पता है कि अगर यह baseline के ऊपर है इस बात का सीधा सीधा अर्थ है कि negative 0 error है सर्वो है कितनी देखते है 6 division के बराबर 6 division के बराबर तो 6 division और हर division किसके बराबर है 0.02 mm बढ़ा negative error है तो minus जरूर लगाए तो कुल मिलाकर मेरे पास जो 0 error है उसकी value आ गई है that is minus 0.12 mm यह हमारी negative 0 error है यहां तो ठीक बढ़ा अब मुझसे क्या बोल रखा है कि अब हमने उस दोनों जोस के बिछे किसी object को फसा दिया और object को फसाने के बाद main scale के तो 3 division है तो कोई मुझसे पूचे कि main scale reading क्या है तो मैं कैसे ता हूँ कि 3 division दिख रहे है वो कितनी है देखते है circular scale reading वैसे मुझे दिखा रहे 31st 31 भी जो है वो baseline के touch कर रही है that is 31 multiplied by of course least count भी करते है least count is 0.02 mm that comes out to be of course 0.62 mm तो कोई मुझसे पूचे कि सर रीडिंग क्या है तो मैं रीडिंग का जवाब यह दूँगा कि main scale की reading तो आ गई है 3 mm और हमारी जो क्या कहते है circular scale की जो reading है वो आ गई है 0.62 mm और कुल मिलाका मेरे पास reading आ गई है 3.62 mm यहाँ तिर बटा सारे कि सारे बास नहीं आ गई लेकिन actual reading यह नहीं है actual reading इसलिए यह नहीं है क्योंकि हम जानते हैं कि बटा actual reading जो होती है वो होती है reading minus of course 0 reading है हमारी 3.62 mm minus 0 error अब तुम तो मैंसे नहीं वाला फुम लगाया करो तुम मस्तिंता क्या करो हाँ 0 error positive हो तो positive लिग दो negative लिग दो और 0 error मेरे पास है minus 0.12 mm और इसको लिखते बड़ा मेरे पास answer आ गया है 3.74 mm बड़ा जरूर कोई ने कोई option है सा होना चाहिए बड़ा जरूर एक option है बड़ा कौन सा D, this is your answer I hope बड़ा सारे बच्चे समझी क्योंगे आगे चलोटे चली बच्चो एक छुटा सवाल और है अभी करते है बड़ा 2 full turns of circular scale of a screw gauge covers a distance of 1 mm on the main scale बड़ा screw gauge जो है उसके 2 circular turns करता हूँ तो 1 mm main scale पे, pitch scale पे आगे बढ़ जाते है तो pitch length आप बड़ा राम से कह सकते हूँ कि pitch length मेरे पास आगे 0.5 mm पताने बड़ा कैसे 2 rotation अगर circular scale के है तो वो 1 mm के बड़ाबर है तो एक rotation जो है वो of course 1 by 2 mm के बड़ाबर है और एक rotation circular scale पर चलने पर main scale कितना आगे जाती है वही तो उमारा pitch length है तो pitch length आपकी 0.5 mm आगे है अच्छी बात the total number of divisions on the circular scale is 50 तो circular scale divisions के जो संख्या है वो आपके पास 50 है इस से हम बड़ा राम से least count निकाल सकते है अच्छी बात है अब screw gauge के जो 0 error है वो negative दे रखिये और 0 error मुझे दे रखिये सवाल के अंदर अच्छी बात है के सवाल के अंदर ही गिवन है minus 0.03 mm अच्छी बात है बड़ा मुझसे पूछा है कि यार एक बच्चा है वो किसी wire का diameter वैज़े करना चाह रहा है में स्केल रीडिंग सवाल में दिरखिये 3 mm और नंबर ओफ स्केल की जो बेस लाइन है उससे जो सर्कुलर स्केल का जो डिविजन कोइंसाइट कर रहा है वो 30 वा है तो इसमें बड़े अराम से कह सकता हूं कि में स्केल रीडिंग तो सवाल के अंदर मुझे दिरखिये 3 mm और जो सर्कुलर स्केल रीडिंग है वो मेरे पास है 35 ठीक बड़ा 35 ठीक है लेकि मुझस को लिस्ट काउंट से मिल्टिकलाई भी करना चाहिए तब जाकि मेरे आएगी दैट विल भी ओफ़ोर्स दिस प्लस दिस दैट इस 3.35 मिलिमेटर यहां तर की बड़ा कहानी ठीक है मुझसे पुछा है कि वायर का डायमेटर क्या होगा वायर का डायमेटर होगा इसका मतलब मुझे चुल रीडिंग चाहिए और इस सवाल के अंतर जीरो एरर दे दे कहा है और इस 3.38 मिलिमेटर बुट ऐसा कोई अप्शिन होना चाहिए है हाड़ा ओप्शन है रडिप ऑच्छ आए और जड़ा इस सवाल को क्या आए ईक बड़ा आसान सा सवाल है सुनेगा समझेगा बड़्ा लेका इस स्कूरू केच गैज गी जे पुल बड़ा अच् बात है बड़ा इसका मतलब जो 0 mm है वो बड़ा ऐसे है और 1 mm यहां कहीं होगा और जो आपका circular scale है वो यहीं से start होना start हो गया तो जो 1 mm हो तो नजरी नहीं आ रहा रहा सिर्फ और सिर्फ आपका में scale rating है वो तो 0 mm है circular की rating बड़ा कितनी है अब आवा अच्छी बात है main scale का 1 mm जो है वो 100 division circular scale से divide कर रखा है ठीक है तो SM बड़े अराम से least count में काल सकते है कि 1 mm को हमें 100 parts के इंदर divide करना है तो that comes out to be 0.01 mm हम से पोचर का बढ़ा वायर का diameter क्या होगा वायर का diameter will be reading will be of course main scale reading plus circular scale reading circular scale reading will be of course 0.01 mm that is the least count multiplied by reading कितनी आ रही थी 52 divisions बड़ा कोंसाइट कर रहे है so that comes out to be 0.52 that comes out to be 0.052 mm सारे बड़ा option सेंटीमेटर में है तो आप कहा सकता है विए 0.00 oh sorry मैं गलत लिख दिया एक बड़ा आपकर से that is 0.52 mm cm में लिखना तो 0.052 cm there must be some option like that of course option is 2 but a second option आपका correct answer ठीक आगे चलते पीछो next question करते बड़ा ये भी आसान सवाल ही है बहुत टाफ सवाल है नहीं थोड़ा बड़ा जरूर दिखना नहीं सवाल है नहीं सुनेगा screw gauge with pitch 0.5 mm बड़ा pitch length में सवाल के अंदर दे रखिये pitch length मुझे दे रखिये 0.5 mm circular scale divisions है उनके संख्या मेरे पास है 50 least count बड़ा of course this upon this आएगा that is 0.01 mm अच्छी बात है बड़ा एक aluminum के thin sheet measure कर ली है before starting the measurement it is found that when the two jaws of the screw gauge are brought together बड़ा jaws कौन से कौन से एक तो बड़ा आपका जो stud था वो और आपका जो screw है वो दो रोंगो ने touch करा दिए दोनों को touch करा दिया तो 0 circular scale का और जो base line ने वो touch होने चीए थी है कि ने इंजनरल तो भी होने चीए थी लेकिन ऐसा हुआ नहीं यह कहा गया है कि तो 45th division coincides with the main scale line and that the zero of main scale is barely visible यह main scale is barely visible यह शब्द आते ही आपके दिमाने घंटी बजने चाहिए कि जरूर यह कोई negative zero error वाली कहानी है कैसे सुनना इन जनरल हमारी उम्मीद यह होती है बड़ा इन जनरल हमारी उम्मीद यह होती है कि जब आपके दोनों जो jaws है बड़ा कौन से कौन से है जो stud था वो और जब का screw था अगर वो touch करते हैं तो उस case में अगर आपका यह main scale का zero है वो और यह अगर आपकी circular scale है यह आपके circular scale है तो circular scale का जो zero है वो यहाँ आना चाहिए नहीं ऐसा हुआ नहीं ऐसा हुआ बलकि हुआ क्या कि यह आपकी मेंस के यह आपकी मेंस के यह तरह से बेसलेंग जीरो दिखी नहीं रहा है इसका मतलब यह जो सारा-सारा अरेंजमेंट है यह ऊपर चड़ गया है यह सारा-सारा अगर इधर होता तो अब क्या हो गया कि पहली बात तो आपके जो जोज है वो टच है इस तरह से दोनों जो जोज है वो टच है बिलकुल टच कर रखें आपने आपके आवाज भी आ गई तो वैसे तो बड़ा जीरो रिडिंग आने चीए लिगन जीरो रिड पास यह एक नेगेटिव एरर होती है तो हुआ कि जीरो बड़ा यहां कहीं रहोगा एसे जीरो बड़ा यहां कहीं रहोगा और आपकी जो सर्क्लर स्केल थी उसके उपर इस तरह से आईसे आगई यूँ आगी ऐस सर्क्लर स्केल के अंदर 50 divisions है और 45th दो है वो बड़ा ऐसे आगी है यहाँ पर है सर्क्लर स्केल का बड़ा 45th division 45th division जो है वो ऐसे आगी है फिर एनफ और यहाँ पर बड़ा आपका यह अप यहाँ बड़ा आपका जो सर्क्लर स्केल है सर्क्लर स्केल के बड़ा जो 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6 वगर थे बड़ा उनके दिर मैं बात करूँ तो वो उसका 0 थोड़ा सा उपर है टोटल बड़ा 50 divisions थे तो 0 माल लो या 50 माल लो बड़ा थोड़ा सा उपर है यहाँ कहीं बड़ा 40 होगा नीचे बड़ा आपका फिर 35 होगा अब इस केस में अगर धान से देखो तो हमारा जो सर्क्लर स्केल है उसका 0 उपर है और जो में स्केल का 0 है वो नीचे है और 0, 0 मालना या 50 मालना एक बात है तो कि 50 के बात बड़ा लगा था यह जो गैप है यह आपका 0 एरर है यह गैप किसके बराबर है यह गैप बराबर है पांच ऐसे चोटे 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 ब्रेकेट के बराबर यह पांच ब्रेकेट हैं कितने हैं हर ब्रेकेट तुम जानते हो least count की बराबर length रखता है least count की value हम पहले से निकाल चुके हैं that is 0.01 mm तो अगर कोई मुझसे पूछे कि इस case के अंदर मेरी 0 error कितनी है तो हम बड़े आराम से कह सकते हैं कि 0 error की value है multiply करना 0.05 mm मगर positive नहीं बड़ा negative negative क्यों I hope बड़े आपको समझ में आगया होगा कि 0 आपका barely visible है ऐसा कैसा हो सकता है जब यह सारा सारा arrangement उसके उपर चड़ जाए तो उपर चड़ जाते है बड़ा उसके अंदर positive error होती है negative error होती है negative error होती है और वो 45 coincide कर रहा है इसका मतलब जब को 0 है यह फिर जो 50 है वो थोड़ा चा उपर चला गया कितना उपर चला गया 5 steps उपर चला गया और हर circular division जो किसके बराबर है हर circular division 0.01 mm के बराबर है तो यह gap किसके बराबर होगया यह 0.05 mm के बराबर होगया यह होगी आपके 0 error चलिए मुद्दे पर आते What is the thickness of the sheet if the main scale reading is 0.5 mm and 25th division coincide with the main scale सबसे पहले तो आपन reading निकाल लेते है Reading मेरे पास आए कि main scale reading that is 0.5 mm प्लस बड़ आपकी circular scale reading circular scale reading आप कह सकते हो कि 25th division है तो 25 into least count बड़ आप कह सकते हो कि reading तो मेरे पास आए है 0.75 mm तो हम जानते हैं कि actual reading यह नहीं है actual reading आपके पास आएगी actual reading आपके पास आएगी reading minus 0 एए रहा और solve करते है बड़ इस comes out भी 0.80 mm यह बड़ आपका answer होना चाहिए that is your option number one पहला option आपका answer जाएगा फिर अफ अच्छा सवाल का समझतो आएगी होगा इस तरह से negative error आप बड़ आपके पचान सकते हो खास तोर से इस line से बड़ आपकों सी जो barely visible है यह इस तरह से बड़ आपके पचान सकते हो यह बड़ आपके याद आपके याद आपका का कि circular division का 0 अगर उपर है तो negative error circular division का अगर 0 अगर नीचे है उस baseline से तो आपकोंस आपका positive error यह अपने याद भी कर लिया होगा नहीं याद किया तो कर लिजिए अगला सवाल बड़ next is मैं बड़ा एक बात क्लियर करता हूँ कि इसका solution जो पहले से लिखा हूँ है बड़ा एक गलात है सारे steps तो गलब नहीं है बट थीक है बड़ा एक गलात है और answers में दे रख़ा है बड़ा वो भी गलात है अभी दिख जाएगा आप कैसा क्यों कह है the pitch and the number of divisions on the circular scale are given as this and this pitch मुझे दे रख्ये 0.5 mm circular scale divisions के संख्या मुझे दे रख्ये 100 तुम्हा बड़े आराम से least count बड़ा सकता हूँ कि that is 0.5 mm upon 100 that is 0.005 mm ठीक टा, when the screw gauge is fully tightened without any object the 0 of the circular scale lies below the mean line mean line मतलब बड़ा वही आपकी क्या नाम था बड़ा उसके baseline, baseline के नीचे है क्या? baseline के नीचे को है? baseline के नीचे है आपका circular scale circular scale का जो 0 है बड़ा उससे नीचे है अब जरा इतना तो आपको बड़ा यादी होगा कि ये रहा बड़ा आपका pitch वाला arrangement और इसके उपर बड़ा ये रही आपकी circular scale ये जो आपकी mean line है या फिर बड़ा baseline है circular scale का जो 0 है वो थोड़ा सा नीचे है थोड़ा सा नीचे है और किता नीचे है? तीन divisions नीचे है ऐसे बड़ा 1, 2, 3 तीन divisions नीचे है अब ज़रा ध्यान सा देखो कि एक तरह से हमारा जो main जो हमारा बड़ा कौन सा क्या कहते है उससे बड़ा pitch meter है जो है जो है जो हमारा pitch scale है उसका 0 उपर है और circular का 0 नीचे है circular का 0 नीचे है इस बात का सीधा-सीधा अर्थ बड़ा ये निकला है कि हमारे पास इस case के अंदर आपका circular scale का 0 उपर था तो इस case में आपके negative error थी इस case में आपका circular scale का 0 जो है वो नीचे है सवाल के ने बड़ा साफ-साफ ऐसा लिखा हुआ है लिखा हो बड़ा the 0 of circular scale lies 3 divisions below the mean तो इसका मदल बड़ा error कैसी है आपकी positive 0 error है और वो 0 error है कितनी तीन divisions के बराबर है अच्छा हर division किसके बराबर है हर division 0.005 mm के बराबर है तो मेरे पास यह आगया that is 0.015 mm चली बच्चो काम है के लिए पास बड़ा the reading of main scale and the circular scale has given as this and this मुझसे पूछा thickness of sheet क्या होगी thickness of sheet के लिए बड़ा पहले मुझे एक बार के लिए reading निकान ले पड़ेगी reading is of course main scale reading 5.5 mm plus circular scale reading बड़ा circular scale reading के लिए 48 multiplied by हमारा least count that comes out to be 5.5 mm plus 48 को बड़ा मैंने अगर इस से multiply किया ऐसे आ जाएगा तो ये बड़ा कितना आ गया that is 5.740 mm 5.740 mm यह नहीं हम जानते हैं कि reading यह नहीं है जो actual reading होगी that would be different we know that कि actual reading will be this reading 5.740 mm minus आप की बड़ा 0 error 0 error पॉसिटिवा तो बड़ा पॉसिटिवा तो नेगटिवा तो नेगटिवा और हमने इसको माइनस किया तो अपॉसिटिवा तो बड़ा इसको माइनस का पॉसिटिवा तो नेगटिवा रखा ता उसमें यहाद रहेगे, कोई दिक्रत नहीं आएगे, आगे चलता है, चलो बच्छो, आगे चलता है, एकवर सवाल, बड़ा ऐसे सिंपल साही सवाल है, the least count of a main scale of screw gauge is one millimeter, अच्छी बात है बड़ा, main scale का जो least count है, वो मुझे एक millimeter दे रखा है, the number of divisions on the circular scale, required to measure one micrometer diameter of wire, कोई तार है बड़ा, और उस तार का जो diameter है, वो 5 micrometer है, और अगर 5 micrometer है, उसको measure करना है, वर्मियर केलिपर से, तो अव्वेस बात है कि इस वर्मियर केलिपर का जो least count है, it should be, it should be less than or equal to 5 micrometer, तभी तो इसको measure कर पाएगा, 5 micrometer से जादा अगर आपका least count हुआ, वर्मियर केलिपर का, तो अफकोर्स इतनी precise value को तो यह measure नहीं करता है, इतना छूटा थिकनेस अगर आपको measure करना है, तो आपका जो least count है, या तो इसके बराबर होना चीए, या इससे छूटा होना चीए, I hope you get the point, इस बात को, जैसे मैं कहूँ तुम्हें कि, क्या हम simple meter scale होता है, उससे 0.5 mm measure कर सकते हैं, क्या? आपको नहीं सर, हमारे जो simple meter scale होता है, उसका least count ही 1 mm होता है, तो 0.5 mm को measure नहीं कर सकते हैं, तो उससे क्या measure कर सकते हो? Of course, 1 mm, 2 mm, mm के order हो चीज़े होंगे, सिर्फ और सिर्फ उनी को, या अगर centimeter और meter के order होंगे, उनी को हम measure कर सकते हैं, 1 mm छोटे को measure नहीं कर सकते हैं, तो अगर आपको 5 micrometer की अगर thickness measure करनी है, तो ऐसा instrument यूज करो, जिसका least count या तो 5 micrometer हो, या उससे कम हो, जादा गर least count measure नहीं कर पाएगी, तो सबसे पहला जो मेरे पास point है, बड़ा वो यह है, कि if thickness और diameter है, if diameter is 5 micrometer, then least count of this instrument can have maximum value of 5 micrometer, least count की maximum value ही 5 micrometer हो सकते हैं, उससे जदा नहीं हो सकते हैं, तो चलो बच्च, हमारा जो arrangement है, उसका least count should be less than or equal to 5 into 10 raise to power minus 6 meter, least count कैसे निकालते हैं, least count निकालते हैं, pitch length, pitch length is 10 raise to power minus 3 meter, divide by, कितने circular scale divisions है, should be less than or equal to 5 into 10 raise to power minus 6 meter, इसको solve कर बड़ा, मेरे पास आ गया, कि circular scale, 10 raise to power minus 3 meter से meter cancel, 5 into 10 raise to power minus 6, should be less than or equal to circular scale divisions, तो circular scale divisions is greater than or equal to 10 raise to power 6 उपर गया, तो बड़ा, उपर तो कितना बज़ गया, 10 raise to power minus 3, power minus 5, 200, इसका मतलब आपके इस circular scale के उपर कम से कम 200 divisions तो होने ही चाहिए, 200 से जादा हो, तो कोई दिक्कत नहीं है, तो मुझसे पूछा कि कम से कम कितने divisions होने चाहिए, तो आप बोलते हैं, कि से circular scale divisions के जो minimum value आई है, that comes out to be 200, I hope बड़ा इस बात को समझ के होंगे, तो बड़ा, ये बात थी, screw gauge की, और मैंने कोशिश किये कि चाहिए, examples हो चाहिए, zero error हो चाहिए, इस बात को basic से बताना हूँ, मैंने शारी बात मैंने डंग से cover कर ली है, आप J-Main के अंदर जो भी सवाल करें, आप expect कर सकते हों कि more or less हमने जो class में किये हैं, उन में से कोई ने कोई किसे ने किसी तरह से आपसे पूछा जाएगा, और of course, चाहर नंबर फिक्स ही हैं, और बस सिर्फ आपको पढ़ना ही है, कुछ अलग से काम करना ही नहीं, जो पढ़ाओं बिड़ा होगी पढ़ लेना, और वन्डिया के लिए पर भी exactly आप सिर्फ उस लेक्चर से ही निप्टा साथ हैं, ठीक हैं, आपे चाहर था,